तो रेडी है हमारे home made chocolate flavour cream rolls. बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं, मज़ेदार बनेंगे और इनको हम बनाएंगे विदाउट मोल्ड। तो आए बिना टाइम को वेस्ट किए अमेजिंग सी recipe स्टार्ट करते हैं। अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल है आप सबका? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले हमने लेना है दो कप ऑल पर्पज़ फ्लावर यानी कि मैदा, और इसमें जाएगा one by third cup cocoa powder का, और इसके बाद जाएगा इसमें वन टेबल स्पून घी का। इसमें हम margarine या फिर butter किसी और चीज़ का इस्तेमाल नहीं कर रहे। बहुत इजी और सिंपल वे है ये क्रीम रोल बनाने का। तो यहाँ पर पहले हमने घी को ऐसे मिक्स करना है इतना कि जब हम इस तरह मुट्ठी बनाएं तो इस तरह के ये जमना शुरू हो जाए, ठीक है। तो यानी कि घी जो है वो अच्छे से इस सारी के सारी चीज़ों में मिक्स हो चुका है। तो अब हमने इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करना है और इसकी एक हार्ड सी डो रेडी करनी है। सॉफ्ट बिल्कुल भी ना हो, हार्ड सी डो रेडी करनी है इतनी कि जब आप इस तरीके से इसको चेक करें ना तो इसमें ये वापस से ना हो, बिल्कुल जैसे आप करेंगे वैसे ही शेप पकड़ ले। तो यहाँ पे डो बिल्कुल रेडी है और डो को हमने बिल्कुल रेस्ट नहीं देना। उसी टाइम हमने एक सरफेस पे थोड़ा सा मैदा डस्ट करना है और इसकी एक रोटी सी पतली सी बेल लेनी है। बहुत ज़्यादा पतली नहीं बेलनी, इतनी हो कि बस जो है मीडियम सी हो, ना बहुत ज़्यादा बारीक हो ना बहुत ज़्यादा मोटी हो। तो यहाँ पे मैंने इसको बेल लिया था और यहाँ पर हम butter का इस्तेमाल नहीं कर रहे या margarine का, तो हमने यहाँ पर लिया है डालडा घी और ये बिल्कुल रूम टेम्परेचर वाला है, ना बहुत ज़्यादा मेल्टेड लेना है आपने ना बहुत ज़्यादा हार्ड लेना है, बस ऐसे रूम टेम्परेचर वाला घी लेना है। अच्छे से उसको हर तरफ इस पर लगा देना है और इसके बाद आपने थोड़ा सा मैदा डालना है छन्नी में और इस तरीके से छानते हुए आपने इसको पूरी जो ये रोटी हमने बेली है डो की, इसको हमने कवर कर देना है इसे। और उसके बाद अगर कोई जगह रह दे रह जाती है तो आप हाथों की मदद से भी कर सकते हैं। उसके बाद आपने इसको एक तरफ से ऐसे फोल्ड करना है, थोड़ा सा इसको प्रेस करना है और इसी तरीके से सेम आपने दूसरी तरफ से भी पलट देना है इसको। जैसे हम देखते हैं कमर्शियल जो बन रहे होते हैं क्रीम रोल, ये बाकी सारा प्रोसेस वैसा ही है। ये तकरीबन आपने चार दफ़ा इस को करना है, ये जो मैंने अभी प्रोसेस किया है इसको, क्योंकि हमने यहाँ पर margarine या फिर मक्खन का इस्तेमाल नहीं किया तो हमें रिज़ल्ट्स जो हैं घी से भी बिल्कुल वैसे ही मिलेंगे। तो यहाँ पर देखें अच्छे से सेट हो गया, मैंने इसको कर दिया और अब मैं इसको एक शॉपिंग बैग में प्लास्टिक के कवर करूँगी। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप आ, किसी भी चीज़ से ऐसी जिससे ये ड्राई ना हो उसे कवर करके आप इसे फ्रीज़र में रखेंगे बीस मिनट के लिए। और ये स्टेप आपने तकरीबन चार दफ़ा करना है। मैं आपको सिर्फ दो मरतबा दिखाऊंगी। बनाना इनको बहुत ज़्यादा आसान है। मैं आपको ये रिकमेंड करूँगी कि आप बाहर से लेने के बजाय घर पे बनाएं। थोड़ी सी मेहनत लगती है लेकिन ये कि चीज़ जो है बहुत अच्छी भी बनती है और बहुत हेल्दी भी बनती है, सबको पसंद भी आती है। तो यहाँ पर ये अच्छे से सेट हो गई थी और मैं इसको लास्ट टाइम के लिए फ्रिज में रख रही हूँ और उसके बाद हम इसकी स्ट्रिप्स कटिंग करेंगे।
अच्छा, इसके साथ मैं आपको बताऊं कि आज हम इसे बनाएंगे विदाउट मोल्ड। और ये एक दफ़ा पहले भी मैंने डेढ़ साल पहले या फिर एक साल पहले मैंने इसकी एक recipe शेयर की थी creamrolls की, उनको भी मैंने जिन मोल्ड से बनाया था वो अभी भी मेरे पास सेव पड़े हुए थे, यही वाले। और इनको बनाने का तरीका भी मैंने पिछली वीडियो में बताया था, तो आप वो देख सकते हैं अगर आपको ये बनाने नहीं आते। ये नॉर्मल जो सेवन अप या पेप्सी के टिन होते हैं, मैंने फेंटा का लिया था, आपने उनको बस कोन की तरह फ़ोल्ड करना है और उसके बाद किसी टेप या रैप से आपने उसको कवर कर देना ताकि ये खुले नहीं। और यहाँ पर इसके ऊपर मैंने butter पेपर लगाया अच्छे से ताकि इसको डीमोल्ड करते हुए बहुत ज़्यादा आसानी हो। तो अब मैंने इनको करना है साइड पे और मैं आपको दिखा देती हूँ कि इसी के साथ मैंने एक ट्रे ली है जिसके ऊपर लगाया butter पेपर और उसको ग्रीस करने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि जो डो है उसमें ऑलरेडी बहुत सारा जो घी है वो डल चुका है, तो उसको ग्रीस करने की ज़रूरत नहीं है। अब ये फ़ाइनल था, इसको मैंने निकाला है बाहर और इसकी एक रोटी सी पतली सी बेली है। साइड हम बिल्कुल क्लियर कर देंगे अगर कोई कोई भी क्रैक्स वगैरह हैं, अगर नहीं है तो कोई मसला नहीं है। अच्छा, यहाँ पर मैं चौड़ी चौड़ी सी स्ट्रिप्स कटिंग कर रही हूँ क्योंकि एक स्ट्रिप में से फिर मैं दो स्ट्रिप्स निकालूंगी, ठीक है, इस तरीके से। और ये जो दो हैं ये एक पे लगेगा, यहाँ से आपने बिल्कुल रखना है और जिस तरीके से मैं दिखा रही हूँ बिल्कुल उसी तरीके से आपने इनको थोड़ा थोड़ा किनारों पे रखते हुए फ़ोल्ड करना है। अगर आप बिल्कुल सीधा सीधा रखेंगे तो वो खुल जाएंगे बाद में। आपने थोड़ा सा किनारे पे रखते हुए इसको ऐसे कोन की शेप देनी है और इसमें आपने दूसरी वाली भी लगा देनी है साथ में, ठीक। यानी कि दो स्ट्रिप से मैंने एक जो है क्रीम रोल रेडी किया है और ये बहुत ज़बरदस्त लग रहा है। देखें जैसे कमर्शियल होता है या जैसे हम बनाते हैं बाहर से लेते हैं, बिल्कुल वैसा ही है। तो इसको आपने सिंपली बस जहाँ से आपने जोड़ आया वो साइड नीचे रखनी है और इसको रख कर, तो यहाँ पर तीन बिल्कुल रेडी हो गए थे, बाकी हम बाद में रेडी करेंगे। तो यहाँ पर Without oven में इन्हें बना रही हूँ। इसके लिए मैंने पतीला लिया था, उसे दस मिनट के लिए प्री हीट कर लिया था और तकरीबन मैंने इन्हें पच्चीस मिनट जो है बेक किया है। और आंच जो है वो इतनी रखनी है कि पतीले के बॉटम को हार्डली ही टच करे। तो यहाँ पर इसके ऊपर मैंने एग वॉश दिया था इसको और इसके साथ ही मैंने इसके ऊपर सिसमी सीड्स डाले थे। ऑप्शनल अगर आप करना चाहें तो ओके, नहीं तो कोई मसला नहीं है, इसकी खूबसूरती के लिए मैं कर रही थी। तो यहाँ पर माशाल्लाह से बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। तीस मिनट में ये बेक हुए थे। अगर पाँच मिनट ऊपर होते हैं तो कोई मसला नहीं है, आप दे सकते हैं इन्हें। डी मोल्ड के बहुत आसानी से हो जाते हैं, आपने इस तरीके से इन्हें करना है। और ये देखें ये अभी गरम गरम था तो मैंने इसको डी मोल्ड किया और बहुत आसानी के साथ ये डी मोल्ड हो गया। सेम इसी तरीके से मैं बाकियों की को भी डीमोल्ड कर लूँगी। तो यहाँ पे बेहतरीन से हमारे रोल्स बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। इसके साथ सिंपली मैंने ये किया था कि विपिंग क्रीम को विप करके रखा था और यहाँ पर मैंने इसमें वो भर दी थी। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको मज़ेदार सी और ईजीएस्ट सी chocolate flavour cream roll की recipe अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।